इस वीडियो में हम जानेंगे कि matter की तीन states कौन सी हैं, हर state के कुछ उधारन देखेंगे और तीनों states की properties के बारे में भी जानेंगे Solid, Liquid और Gas matter की तीन states हैं आई ये पहले solids की बात करते हैं, आपका computer solid का एक उधारन है solids की properties इस बात पर निर्भर करती हैं कि उनके particles किस प्रकार packed हैं solids में particles बहुत closely packed यानि पास-पास एक निश्चित स्थान पर होते हैं और वे move नहीं कर सकते, तो solids rigid यानि द्रिड होते हैं उन्हें दबाया या compress नहीं किया जा सकता और इनका आकार और आयतन fixed होता है ये बह नहीं सकते आईए अब liquids की बात करते हैं उधारन के लिए पानी एक liquid है solids की तरह ही liquids की properties भी इस बात पर निर्भर करते हैं कि liquid में particles किस तरह packed हैं liquid में भी particles closely packed तो होते हैं लेकिन उतने close नहीं जितने की solids में होते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि लिक्विड्स में पार्टिकल्स चारों और मूव कर सकते हैं। इसलिए लिक्विड्स रिजिड नहीं होते हैं, लेकिन क्योंकि वे पार्टिकल्स हैं और क्लोजली पैक्ड हैं, इसलिए solids की तरह इन्हें भी दबाया या कम्प्रेस नहीं किया जा सकता। उनका कोई निश्चित आकार नहीं होता, लेकिन उनका आयतन निश्चित होता है द्यान दें, बहुत से स्टुडेंट्स सोचते हैं कि लिक्विट्स का आकार निश्चित नहीं होता इसलिए उनका आयतन भी निश्चित नहीं होगा, लेकिन ये गलत है Finally आईए gases की बात करते हैं Helium gas का एक उधारन है गुबारों में अधिकतर यही gas होती है क्योंकि ये हवा से कम घनी और unreactive होती है अब solids और liquids की तरह gases की properties भी इस बात पर निर्भर करती है कि उनमें particles किस तरह packed है solids और liquids के विपरीत gases की particles closely packed नहीं होते वो बहुत दूर-दूर होते हैं इसलिए gases rigid नहीं होती है और ये squash या compress की जा सकती है इनका नहीं आकार निश्चित होता है और नहीं आयतन ये जहां भी होती हैं पूरी जगह घेर लेती हैं